दोस्तों यहां पर फाइनली Poco M4 Pro 5G के लिए इंडिया में एक नया अपडेट रोलर होना स्टार्ट हो चुका है, यहां पर मैं फड़ावर से अपडेट के बारे में बता दो कौन सा बिल नमर देखने मिलता है, कैसे आप लोग अपडेट कर सकते, क्या क्या अपडेट में मि देखने के लिए मिलता है, और यहां पर यह जो डिवाइस है इंडिया में देखने के लिए मिलता है, तो यह अपडेट इंडिया में रिलीस किया गया है, तो Poco M4 Pro 5G के लिए जो अपडेट मिला है, वो अपडेट का बिल नमर है, मिवाट 12.5.7.0 का लेटेस बिल नमर दे मिलती, जादा नहीं काफी छोटी साइज है, बट यहां पर आपको एक latest security patch update मिलता है, latest तो नहीं बोलूँगा, एक मंत पुराना है, यान कि May 22 का security patch update देखने के लिए मिलता है, बाकि यहां पर और कुछ नया change log देखने के लिए नहीं मिलता है, बट यहां पर एक just security patch update रिलिस किया गए, अब यह जो update यह update पोको एमफो प्रो फाईजी के लिए इंडिया में रिलिस किया गया है, तो यहां पर अभी तक मीवा 13 update नहीं मिला है, तो अब वो update कब मिलेगा, तो जैसे यह update दोस्तर सभी लोगों को fully rollout हो जाएगा, तो उसके बाद update मिलेगा, जैसे मालो अभी यह update आप लोगो मिलना start हो चुका है, इस मत में, तो कम सकम एक मन का आप लोगो time लग जाएगा, क्योंकि यह update सभी user को fully rollout होते होते, वन मन का time निकल जाएगा, तीन से चार वीक टाइम ऐसे निकल जाएगा, उसके बाद फिर मिवा 13 update मिलना start हो जाएगा, तो उसके लिए आप लोगो इंतजार करना पड़ेगा, फिलाल के लिए जो update मिलना start हो चुका है, अगर आपके पास यह devices जाकर चेक करो, Redmi Note 11T, Redmi Note 11T 5G के नाम से भी यही device देखने के मिलता है, इंडिया में, तो जाकर चेक करो, अगर आपके पास email से कोई वीडियो ऐसे, तो update आया होगा, अगर आया तो तुरन डावलोड करें, कुसको update कर लें, अगर नहीं मिला, तो इंतजार करें, या फिर आप लोग manually update कर सकते, इसकी जो link से मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दिया, बाकि टेलीग्राम चैनल को जरूर जोइन करें, फ्यूचर में सभी अपडेट की news वगरा पाने के लिए, और वीडियो पसना है तो उसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, गंटी का बटन प्रेस कर दे शुरी में तन बिल्टे के लिए प्रेमें, बाव बाव